नमस्कार, आप देख रहे हैं SARN india, मैं हूं बलराम। कारगिल में राहुल गांधी बोले, चीन ने हिंदुस्तान की जमीन छीनी, लेकिन pm_modi सच नहीं बोल रहे हैं। दरअसल कांग्रेस सांसद राहुल गांधी इन दिनों लद्दाख की यात्रा कर रहे हैं और वहां पर लोगों से लगातार बातें कर रहे हैं, वहां की स्थिति को समझने का प्रयास कर रहे हैं। उनका वीडियोज और फोटोज काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हो रहे हैं। आज के प्रेस कांफ्रेंस में उन्होंने अब तक के अनुभव को साझा किया और कहा, हमने कुछ दिन पहले कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा की है। यह यात्रा लद्दाख तक जाती, लेकिन मौसम और प्रशासन को लेकर नहीं जा पाई। इस यात्रा का उद्देश्य उन्होंने नफरत के बाजार से लड़ने के लिए खड़ा होना बताया था। उन्होंने बताया था, बीजेपी के नफरत के बाजार और आरएसएस के नफरत वाली राजनीति को हम खत्म करना चाहते हैं। राहुल गांधी ने आगे कहा, यह बात तो एकदम साफ है कि चीन ने हिंदुस्तान की हजारों किलोमीटर जमीन ली है। दुख की बात यह है कि pm_modi ने विपक्ष की बैठक में कहा है कि हिंदुस्तान के एक इंच जमीन नहीं ली गई है। आगे उन्होंने कहा, सब जानते हैं यहाँ की प्राकृतिक संसाधन में कोई कमी नहीं है। बीजेपी के लोग ये जानते हैं कि अगर आपको प्रतिनिधित्व दिया जाए तो वो आपसे आपकी ज़मीन नहीं छीन पाएंगे। मामला ज़मीन का है। बीजेपी के लोग आपकी ज़मीन आपसे लेना चाहते हैं और अडानी जी के प्रोजेक्ट में लगाना चाहते हैं, और यह हम कभी होने नहीं देंगे। यही कहकर उन्होंने इस प्रेस कांफ्रेंस को समाप्त किया है। इसकी चर्चा जोरों शोरों से हो रही है। ऐसे आप क्या सोचते हैं जरूर बताइएगा। देखते रहिए SARN india।